मैं दुबारा मैं दुबारा out these आप सभी को समझा देता हूं हो सकते हैं कुछ बच्चों को समझ में यह नहीं बस एक ओवर्वीड आ था तो मैं दुबारा कोश्चन समझा दूगा और फिर वैसे करेंगे यह मैंने लो मिट आ दिया ठीक है जी सर हमें बनाना है April, May, June तर उपर लिखना है Cash Budget उपर लिखना है Budget कलिए सर सबसे पहले क्या है Particular Opening Balance फिर लेके चलेंगे हम Reset या फिर बोल लो फिर लेके चलेंगे Opening Balance को पढ़ा जाए तो कोश्चन में कहता है जी एक्सपेक्टेड 25,000 रुपए हमारे पास April के महीने में Cash है तो सर अपरेल का 25,000 हो गया Opening Balance Sales पहले एक-एक Adjustment पढ़ लेते हैं कहता है Period Allowed by Supplier टू महिने जिससे समान खरीदते हैं वो दो महिने का हमें Allowed करता है Supplier तो मोटी-मोटी बात Supplier तो पेमिंट में आएगा न पेमिंट की बात कर रहे हैं तो वो सर कहा आएगा वो वो तो आएगा सर पेमिंट में जी सर पेमिंट में आएगा तो यहां पे हम पेमिंट भी बना लेते हैं यहां बना लेते हैं यहां बना लेते हैं payment बना लिया that is outflow चलिए सर यानि कहता है दो महने बाद जैसे आपने कोई भी purchase किया है FAB में आपने purchase किया है FAB में तो FAB में जब आपने purchase किया है इसका payment दो महने बाद दोगे तो FAB वाले का payment जो होगा आप जो paid करोगे FAB में तो करोगे ने March, April यानि paid कब करोगे April में और March वाले का payment कब करोगे सर, after two month तो ये मैं में आएगा और April वाले का payment कब करोगे after two month that is June में April के बाद मही वाले का payment कब करोगे that is two month after July में हाला कि हमें July का बनाना नहीं है तो उतने ज्यादा detail में जाएंगे भी नहीं तो payment में बात करता है creditor को सर हम जो April महनी में payment करेंगे वो करेंगे kg फेभ बाली payment that is 40,000 और इसके बाद 50,000 इसके बाद 50,000 पहले point में किसी को doubt तो बताईए किसी को doubt है तो बताइए कितने marks कहाता है ये आपका 10 number का भी आ सकता है 15 number का भी आ सकता है depend on situation पर नहीं भी आ सकता सब रहता है इसमें बताइए पहले वाले में पहले वाले में किसी को doubt no doubt, चलिए अगले बात पढ़ लेते हैं दूसरे adjustment की बात करते है कहता है जो भी sales होगा जो भी sales होगा इस sales का 25% तो cash में बेच देंगे बाकी जो बच गया 75% that is हम बेचेंगे उधार पे कहता है 25% sales cash and the period of credit allowed to customer for one month और बाकी ये जो उधार बेचा है ये one month के बाद हमें पैसा मिल जाएगा यानि सर बहुत simple सी बात है मैं बात कर लेता हूँ 70,000 फरवरी की यहां मैं बात कर लेता हूँ 5 month की तो line खीच देते हैं ठीक है? हम बात कर लेते हैं 70 का 25% तो FAB में ही मिल गया होगा that is 17,000 और बाकी जो बच गया हमारा 52,500 ये मिलेगा अगले महने यानि ये पैसा कब मिला होगा? March तो क्या हम FAB का बना रहे हैं? तो जवाब है सर FAB का तो बना ही नहीं रहे March का बना रहे हैं? March वाले सेल में अगर देखा जाए तो है 80,000 80,000 का 20% 25 30,000 तो यहां सेल होगा मार्च में ही और बाकी का 75% आपका जो बचता है 60,000 वो मिलेगा आपको एपरिल में यानि सर सेल्स की हम बात करें और कलेक्शन फ्रॉम डेटर की बात करें तो जो मार्च में बेचा है 60,000 उसका पैसा हमें अपरिल में मिलने वाला है मार्च के बाद अपरिल की बात करते हैं तर अपरिल की सेल है 92 तो 92 का 25 तो अभी मिल जाएगा 92 का 25 अभी मिल जाएगा और बाकी चला जाएगा आपका मई में तो सेल्स 23,000 रुपे यहां मिल गया, बाकी चला गया मई में डेटर से पैसा मिलेगा 69, यानि हर महिने का सेल्स का 25 परसेंट इसी महिने 75 परसेंट अगले महिने, चलिए हमने एपरिल का कर लिया में में क्या होगा फिर से, में में भी होगा ना, पहले में में देखते हैं तो 25 परसेंट इसी महिने मिल जाएगा हमें, इतने का सेल है सर, एक लाग का, एक लाग का 25 परसेंट तो मिल गया है और बाकी का अगले महिने यहां, समझ रहे हो, आगे एक बीस है फिर 25 परसेंट मिल जाएगा, that is 30,000 और बाकी का 90,000 अगले महिने तो अगले महिने का बनाना नह देखिए पहले sales को देखिए, किसी को दिक्कत है तो बताईए, sales में देखिए किसी को दिक्कत, बागे तो सब आसानी है, बस sales में आपको थोड़ा complicated adjustment आएंगे, आगे चलके भी, है किसी को दिक्कत sales में, अधिति, शाक्षी, लिना, बताईए किसी को sales में doubt, no doubt, चलिए, तारी दूसरा, C adjustment, delay payment in wages, one month, भाईया, wages को हम एक महने बाद payment करेंगे, तो हम April में जो payment करेंगे, वो April का पैसा नहीं देंगे, April वाला payment करेंगे, इसमें, इसका payment करेंगे, इसमें, तो April में जाएगा हमारा पीछे महने का payment, तो March वाला payment, April में आ जाएगा, wages, तो March में कितनी payment है, सर, March में payment है, wages का 8,000, 8,000, April वाला मई में जाएगा, 9,000, मई वाला जून में जाएगा, 10,000, expense, कुछ नहीं, ये wages और expense में दोनों में एक ही कहानी है, कहता है wages and, तो सर, expense में भी कर देते हैं, यहाँ पे payment होगा, expense में कितने, 7,000, ये भी 7,000, ये 8,000, कहता है income tax हमने June में payment किया है, तो सर, income tax करो payment, income tax जून में, तो सिर्फ जून के महिने में जाएगा, that is, खतम कहानी, अब बस totaling करना है, चलिए सर, पहले इसका total कर लेते हैं, 25,000, 23,000, और 60,000, that is, एक लाख हाथ हजार, total एक लाख आठ हजार, आप ऐसा नहीं के फिर इसका कर लिजए, इसका नहीं कर सकते हैं, क्योंकि opening balance जब तक नहीं आएगा, नहीं कर सकते, चालिस और पंदरह, 55,000, यह भी total भी हो गया, अब निकाल लेंगे हम, balance, इसको बोलेंगे, cash balance, या फिर बोल सकते हैं, closing balance, तो minus 55,000, 53,000 रुपे बचाए सर, और यह 53,000 आजाएगा हमारा, समझे, अब 53,000, 25,000, 69,000, 147,000, इसका total करेंगे, 5,000, 16,000, 50,000 और 16,000, 67,000, और इन दोनों को जोड़ेंगे, 147,000, क्यों, 2,14,000, अच्छा, प्लस कर दिया, माइनस करना था, एक सेंट 80,000, और यह 80,000 पहुंच किया जी, यहाँ, अब 80,000, 30,000, 185, और प्लस 52,000, 10,000, 8,000, 90,000, 5,000, minus 184,000, 20,000 बच गया जी, हमारा closing balance, यह था जी, हमारा cash budget का simple question, कौंसा, यह, अच्छा, यह, 66 आएगा यह, और फिर यह भी क्या सी जाएगा, यह, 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 बन गया हमारा cash budget, कोई दिक्कत, clear रहे हैं था है, सर, wages का concept बता दो, बिल्कुल, देखो, wages में क्या कहता है, मैं मिटा के बता देता हूँ, सर, wages में कहता है, line देखना, कहता है, delay payment, पैसा नहीं देंगे, wages और खर्चे को, एक महने, यानि आप अगर अपरिल में काम करोगे, तो अपरिल में पैसा नहीं मिलेगा मैं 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 तो हम तो आउटफलो तो मैं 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 जाएगा, तो इसका मतलब सर, अगर फैब में मैंने नौकरी की है, तो फैब का पैसा मुझे मिलेगा कहाँ, सेम अगर हम बात करें, जो हमने मार्च, फैब के बाद मार्च में नौकरी की है, वो payment जाएगा यानि April में payment तो जाएगा लेकिन March वाला जाएगा सेम अगर मैं बात करूँ कि जो March के अंदर job करेगा उसका payment जाएगा यानि एक एक महने पुराना wages जाएगा, simple सी बात है तो हम अगर April में payment जो करेंगे न वो April महिने की नहीं होगा कब का होगा, March तो March वाला पेमिंट कर दो, April वाला पेमिंट कर दो, मही वाला पेमिंट कर दो, June वाला तो जुलाई में जाएगा तो वही मैंने करा, March, April और मही clear है जी चलिए अब इससे related कुछ questions में डालूँगा क्योंकि ज्यादा ये lengthy chapter नहीं है simple सा chapter है मैंने कहा दो से तीन question ही करने है इससे related में question डालूँगा ये शाम् हा साट रिund ये मैंने क है झालूँे चलिए